कोलकाता में एक डॉक्टर के साथ बलात्कार और हत्या की घटना के मद्देनजर 2024 के स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर पूरे पश्चिम बंगाल में रात्रि पुनः प्राप्त करें मार्च आयोजित किए जाएंगे। मध्य रात्रि की परेड, जिसे शुरू में कोलकाता के जादवपुर, कॉलेज स्ट्रीट और अकादमी क्षेत्रों में आयोजित करने की योजना थी, ने कई समूहों द्वारा अपने इलाकों में इस कार्यक्रम को आयोजित करने के लिए आगे आने के बाद गति पकड़ी। महिलाओं ने बुधवार 14 अगस्त 2024 को रात ग्यारह पचपन बजे निकलने की योजना बनाई है, जिसका उपयोग महिलाओं के खिलाफ अपराधों की व्यापकता को उजागर करने के साधन के रूप में किया जाएगा। इस आयोजन के समर्थक और one million against abuse foundation के मुख्य ट्रस्टी प्रणधिका सिन्हा देव बर्मन ने द हिंदू को बताया, यह एक अच्छी पहल है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि हम इसे एक रात चलने से आगे ले जा सकते हैं। इसके बाद अगला कदम यह सुनिश्चित करना होना चाहिए कि छात्रों और कर्मचारियों की सुरक्षा के मामले में इन सभी संस्थानों में जवाबदेही हो। रात को पुनः प्राप्त करें मार्च के लिए अन्य राज्यों से भी समर्थन मिल रहा है। बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई और पुणे सहित अन्य स्थानों पर मार्च आयोजित किए जा रहे हैं। अभिनेता स्वस्तिका मुखर्जी और ऋतुपर्णा सेनगुप्ता, गायक इमोन चक्रवर्ती और बुद्धिजीवियों सहित मशहूर हस्तियों ने भी इस कार्यक्रम के लिए अपना समर्थन व्यक्त किया है और इसमें भाग लेने का वादा किया है। हालांकि तृणमूल कांग्रेस के कई सदस्यों ने मार्च का विरोध किया है, लेकिन इसके राज्यसभा सांसद सुखेंदु शेखर रे ने सोशल मीडिया पर अपना समर्थन घोषित किया है। कल मैं प्रदर्शनकारियों में शामिल होने जा रहा हूं, खास तौर पर इसलिए क्योंकि लाखों बंगाली परिवारों की तरह मेरी भी एक बेटी और छोटी पोती है। हमें इस अवसर पर उठ खड़ा होना चाहिए। महिलाओं के खिलाफ क्रूरता बहुत हो गई है। आइए हम सब मिलकर विरोध करें, चाहे कुछ भी हो जाए, उन्होंने एक्स, पूर्व में ट्विटर, पर पोस्ट किया था।